जेसे वेटीद आपको प्रेप क्लास में मैट्स में फॉस्डबल्स यानि की एक ही डिजट को दो बार लिखने पर जो वो डिजट आती है उसे बोलते हैं fast doubles जैसे कि fast doubles means 1 plus 1 is equal to 2 तो ये तो हम जल्दी से बोल सकते हैं 1 plus 1 is equal to 2 2 plus 2 is equal to 4 इसे क्या केते हैं fast doubles यानि कि जल्दी से इसको जोड कर लिखना क्या बोलते हैं हम दोनों को आड करके जल्दी से लिखना 3 plus 3 is equal to 6 3 plus 3 is equal to 6 देखो count करो 1, 2, 3 plus 1, 2, 3 अब count करो इनको दोनों को मिला करके तो 1, 2, 3 आगे की counting बोलो 4, 5, 6 तो 6 आया ऐसे आप लोगों को जल्दी से आनी चीए ये counting तो जल्दी से समझ में भी आएगा 4 plus 4 is equal to 8 5 plus 5 is equal to 10 तो ये क्या होता है fast doubles जल्दी से बोलने वाला जल्दी से समझ में आने वाला 1 plus 1 is equal to 2 2 plus 2 is equal to 4 3 plus 3 is equal to 6 4 plus 4 is equal to 8 5 plus 5 is equal to 10 ऐसे ही 6 plus 6 is equal to 12 7 plus 7 is equal to 14 8 plus 8 is equal to 16 9 plus 9 is equal to 18 ये आप lines draw करके count करके भी समझ सकते हैं लेकिन नहीं समझना है आपको direct आना चाहिए ये ये आपको direct आना चाहिए 10 plus 10 is equal to 20 दो बार 10 करेंगे add तो 20 आज जाएगा तो ये आप लोगों को आना ही चाहिए ये आप लोगों के मैंस की बुक में page number 18 पर दिया हुआ है कहां पर दिया हुआ है मैंस की बुक में page number 18 पर अब मैं आपको नीचे दे रही हूँ वो आप लोगों को अपने आप से लिखना है तो देखिए यहां पर find the sum find the sum यानि कि आप लोगों को अपने आप से करना होता है क्या करना होता है इसमें भी जैसे यह लिखा है 5 प्लास 5 तो 5 और 5 को आड़ करेंगे तो कितना आएगा 10 तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे अंसर में 10 यहाँ पे आपको blank दी हुई है यहाँ प्र आपको क्या लिखना है 10 फिर है 3 प्लस 3 is equal to blank तो यहाँ को 6 लिखना है यह रहा 3 प्लस 3 is equal to 6 4 प्लस 4 is equal to 8 4 प्लस 4 is equal to 8 फिर 6 प्लस 6 is equal to 12 6 प्लस 6 is equal to 12 तो ब्लैंक में आपको 12 लिखना है तो यह आपको आना ही चाहिए आप लोग इसे दियान से देखेंगे दियान से समझेंगे बार बार वीडियो सुनेंगे बुक्स खोल करके बैठेंगे और फिर आप यह करेंगे तो आपको जल्दी से आ जाएगा फिर भी नहीं आता है तो आप लोग लाइन्स ड्रॉ करके उन्हें काउंट कीजिए और फिर यह आंसर फाइंड आउट कीजिए यह आंसर अपने आप आपको मिल जाएगा ठीक है आप लोग यह कॉपीज में वर्क फेर आउट करेंगे पेज नंबर 18 मैट्स की बुक में से पेज नंबर 18 मैट्स की बुक में से आप लोगों को यह वक करना है फेर आउट करना है पॉपीज में और इससे अच्छे से वीडियो सुन सुन करके समझना भी है और यह आप लोगों को लर्ण भी होना चाहिए क्योंकि यह फास्ट डबलिंग से जल्दी आने वाले डबल्स हैं तो यह आप लोगो को लर्ण भी करने हैं आप लोगों को कभी भी पूछा जाए 4 प्लस 4 is equal to what तो आपको क्या बोलना है 8 4 प्लस 5 प्लस 5 is equal to what आपको बोलना है 5 प्लस 5 is equal to 10 ऐसे आपको जल्दी से अंसर देना आना ही चाहिए तो आप बार बार वीडियो देखेंगे ऐसे बार बार करेंगे इ इसे बार बार कीजिए तो आप लोगों को लर्ण हो जाएगा ठीक है थैंक यू